तो आज के इस video में हम confined space के बारे में बात करेंगे, क्योंकि कई बार हमने देखा है कि जब क्लाइंट आपसे ये पूछता है कि confined space क्या होता है तो लोग ढंग से जवाब भी नहीं दे पाते। तो चलिए आज के इस video में हम जानेंगे कि confined space क्या होता है। उसके बाद जब भी आप confined space में काम करते हैं तो वहां पर क्या-क्या hazards हो सकता है, यानी क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है, इसके बारे में बात करेंगे। और फाइनली हम ये भी बात करेंगे कि confined space के प्रॉब्लम्स को किस तरीके से यानी किस प्रकार कंट्रोल कर सकते हैं। क्योंकि आप में से कई लोगों का कमेंट भी आया था कि confined space पर video बनाइए, तो चलिए आज शुरू करते हैं। और मुझे पता है कि आप में से बहुत से लोग होंगे जो काफी एक्सपीरियंस वाले भी होंगे, जो मेरे Videos देखते हैं, तो कोशिश करूंगा कि आप भी कुछ ना कुछ चीजें रिमाइंड करें इस video के थ्रू, और अगर कुछ चीज छूट जाए तो आप हमें कमेंट करके एक बार जरूर बता सकते हैं। तो चलिए आज के इस video को कंप्लीट करने के बाद, देखने के बाद कभी भी आपके सामने ऐसी नौबत नहीं आएगी कि क्लाइंट आपसे confined space के बारे में पूछे और आप ना बता पाए। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे हमेशा की तरह डेफिनेशन से कि confined space क्या है। So a confined space has a limited और रिस्ट्रिक्टेड मींस फॉर एंट्री और exit, and it is not designed for continuous occupancy, and the space is large enough to enter and conduct work, which includes piping, tanks, vessels, exchanger, columns, equipment housing, ducts, hoppers, pits, etc. यानी confined space एक ऐसा space यानी जगह है जहां आने जाने का रास्ता बहुत ही तंग होता है, यानी वहां आसानी से ना तो हम आ सकते हैं ना जा सकते हैं, और ना ही वहां हम लगातार काम कर सकते हैं। इसके अलावा ना ही वहां इतना जगह होता है जिससे कि हम अपना काम आराम से कर लें। अगर इसके कुछ एग्जाम्पल्स की बात करें तो जैसे कि हम किसी भी पाइपलाइन को ले सकते हैं, किसी टैंक को, किसी वेसल्स को, या कोई एक्सचेंजर हो सकता है, या फिर कॉलम हो सकता है, कोई डक्ट हो सकता है, या फिर कोई गड्ढा हो सकता है जो कि 1.2 मीटर से ज्यादा गहरा हो, तो उसे भी हम confined space का ही नाम देते हैं। तो इस तरीके से आप इस चीज को कई बार रिवाइज कर लें कि confined space क्या होता है, ताकि जब भी इंटरव्यूअर आपसे ये सवाल पूछे तो आपके दिमाग में एकदम रटा रटाया चीज होना चाहिए जो आप उसे बता दें interview के दौरान। चलिए अब थोड़ा बात कर लेते हैं कि confined space में क्या-क्या hazards होते हैं। तो सबसे पहला और इंपॉर्टेंट चीज ये है कि confined space के अंदर टॉक्सिक गैसेस हो सकते हैं, जिसकी अधिक मात्रा में उपस्थिति जानलेवा तक हो सकती है। आपको सफोकेशन यानी कि घुटन हो सकती है यदि प्रॉपर वेंटिलेशन ना हो confined space के अंदर। उसके बाद आप confined space में कहीं भी गिर सकते हैं अगर प्रॉपर लाइटिंग का अरेंजमेंट ना हो। आपको हीट स्ट्रोक लग सकता है अगर ज्यादा टेम्परेचर confined space के अंदर हुआ तो आपको इरिटेशन हो सकता है। तो इस प्रकार ये सारे हैजार्ड हो सकते हैं किसी भी confined space के अंदर। चलिए अब हम आगे बात कर लेते हैं कि इन सारे प्रॉब्लम्स को हम किस प्रकार से कंट्रोल कर सकते हैं। तो confined space के hazards को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे एस्पेक्ट हैं, बट सबसे पहली और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो है, अगर जब भी हमें confined space के अंदर जाना हो तो गैस टेस्ट करना बहुत ही जरूरी होता है, जिससे कि हमें confined space के अंदर ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर अगर एच टू एस की मात्रा हो तो उसका पता चल सके। एक चीज का हमेशा ध्यान रखें कि confined space में एंट्री करने के लिए ऑक्सीजन की जो मात्रा होती है वो 19.5 से 23.5% तक होना चाहिए। और ये सवाल अक्सर इंटरव्यूअर द्वारा भी पूछा जाता है कि confined space में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होनी चाहिए, तो इस पॉइंट को आप नोट डाउन कीजिएगा। इसके साथ ही एक और चीज आपको इंश्योर करना है कि उस इक्विपमेंट का पॉजिटिव आइसोलेशन जरूर होना चाहिए। इसके साथ साथ उस इक्विपमेंट का प्रॉपर तरीके से डिकंटामिनेशन भी होना चाहिए। आगे किसी भी इक्विपमेंट के confined space में जितने मैनवे होते हैं उसे ओपन करके रखना चाहिए और हो सके तो टॉप मैनवे में एग्जॉस्ट फैन या एडुक्टर वगैरह लगा देना चाहिए ताकि एयर का सर्कुलेशन सही तरीके से हो सके। एक और खास चीज कि रेस्क्यू अरेंजमेंट के साथ साथ एक टीम हमेशा तैयार रहनी चाहिए जहां भी confined space का काम हो रहा हो, और उनको प्रॉपर training भी दिया गया होना चाहिए ताकि इमरजेंसी में वो काम आ सके। उसके बाद confined space में जहां भी काम चल रहा हो वहां पर एक attendant का होना बहुत ही जरूरी है ताकि अंदर से प्रॉपर कम्युनिकेशन बना रहे, मेंटेन रहे और किसी भी चीज की जरूरत हो तो वो आसानी से उस चीज को अवेलेबल करा सके। इसके अलावा confined space में काम करने वाली टीम के पास गैस मॉनिटर होना चाहिए जिससे अगर कुछ गैस वगैरह रिलीज होता है तो उसका पता चल सके। इसके साथ साथ confined space के अंदर प्रॉपर लाइटिंग का अरेंजमेंट होना चाहिए और कोशिश ये होना चाहिए कि लाइटिंग के कम से कम दो इंडिपेंडेंट सोर्स हों ताकि एक बंद भी हो जाए तो दूसरा काम करता रहे। और एक चीज का हमेशा ध्यान रहे कि लाइटिंग के लिए हम जिस हैंड लैंप का यूज करेंगे वो 24 वोल्ट ही होना चाहिए। और फाइनली जो भी confined space के अंदर काम करते हैं उन्हें बेसिक सेफ्टी के बारे में पता होना चाहिए, प्रॉपर पीपीज वगैरह जरूर पहनना चाहिए जब भी वो confined space के अंदर काम करते हैं ताकि वो खुद को सुरक्षित रख सके। और जो भी मैन पावर confined space के अंदर काम करने वाली होती है वो ट्रेंड होनी चाहिए ताकि काम आसानी से किया जा सके। तो confined space से रिलेटेड ये कुछ खास पॉइंट्स थे जिनका ख्याल हमें confined space में काम करते वक्त जरूर करना चाहिए।
आपकी नजर में अगर कुछ पॉइंट्स रह गए हों तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। अगर video अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। अगर पहली बार हमारे इस चैनल पर आए हैं तो और भी आपके लायक बहुत सारी Videos हैं, आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के और भी Videos देख सकते हैं। अगर Videos पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आगे आने वाली Videos का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो जल्दी मिलेंगे किसी नए video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।